हेलो गुड इवनिंग दोस्तों, आज कैसे हैं आप सभी? बहुत बढ़िया आपकी स्टडी चलने लग रही है। तो आज हम एक नए वीडियो के साथ फिर से आपसे जुड़ चुके हैं और आज उसी सीरीज में जो हम नेशनल पार्क चला रहे थे उसी सीरीज में हमने एक छोटा सा एक ट्विस्ट लिया है, जिसमें हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं यूनेस्को के world heritage site के बारे में पढ़ने वाले हैं। ये कहीं ना कहीं टॉपिक वो प्रीवियस टॉपिक पे ही कंसर्न है या मैं बोलूँ रिलेटेड है, तो आप बने रहिए और हम स्टार्ट करते हैं एक छोटा सा कॉन्सेप्ट। बेसिक इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ध्यान रखिएगा। मतलब जो भी हम वर्ल्ड लाइफ सेंचुरी हो गई या फिर नेशनल पार्क हो गई या जो भी हम चीज़ें पढ़ेंगे उसमें सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आज की वीडियो होने वाली है। तो चलिए देर ना करते हुए हम स्टार्ट करते हैं और नए कॉन्सेप्ट के सामने, नए कॉन्सेप्ट के साथ आपके साथ जुड़ चुके हैं तो उसका मज़ा लेते हैं। तो आपके सामने आ गई है unesco world heritage site, right. तो इसके बारे में हम देखें तो ये रहा सर, किसके द्वारा प्रस्तुत की जा रही है, तो आप नाम बहुत अच्छे से जानते हो, ये चेहरा बहुत अच्छे से जानते होंगे, अनिल सर जो आपके सामने बैठे हैं। ओके, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो हमारी पहली स्लाइड क्या बोल रही है, तो हम पहले हम जान लेते हैं कि जो world heritage site जो आपके पास असाइन की जाती है वो यूनेस्को द्वारा की जाती है। तो यूनेस्को के बारे में थोड़ा जानना जरूरी है, राइट। तो यूनेस्को क्या होता है भाई, उसके बारे में थोड़ी सी हिस्ट्री जान लेते हैं। तो यूनेस्को का फुल फॉर्म आपको बहुत अच्छे से मालूम है, United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, जिसे हम इन शॉर्ट यूनेस्को बोलते हैं, right. This is specialised agency specialised agency of the United Nation. ये यूनाइटेड नेशन की ही आपके पास एक एजेंसी है जिसे हम यूनेस्को बोल रहे हैं। यूनेस्को की बात करें तो यहाँ पे one thirty, one ninety three members आपके पास लाई करते हैं और उसके बाद 11 एसोसिएट मेंबर्स आपके साथ हैं, राइट। तो ये फिगर ध्यान रखिएगा, डेटा ध्यान रखिएगा क्योंकि ये डेटा इंपॉर्टेंट है। पेपर में पूछा जा सकता है कि यूनेस्को में how many members are there, तो one thirty, one ninety three and associate member आपके पास 11 हो जाएंगे। ओके, छोटी सी इंफॉर्मेशन और रीड कर लीजिएगा। UNESCO seeks to build a cultural of peace and inclusive knowledge societies through information and communications. To that end, it pressures, it pursues its objective through five major programs. ध्यान रखेंगे पांच मेजर प्रोग्राम्स हैं जिसको कंसर्न करता है आपके पास यूनेस्को, जो क्या है, एजुकेशन हो गया, नेचुरल साइंस हो गया, सोशल एंड ह्यूमन साइंस हो गया, उसके बाद cultural and communication and information. तो ये आपके पास बेसिक से पांच ऑर्गेनाइज, पांच फील्ड है मैं बोल सकते हो आप, जिसमें डब्ल्यू एच सॉरी यूनेस्को आपके पास कंसर्न करता है। ओके, फॉर्मेशन की बात करें तो इसका फॉर्मेशन हुआ है 4 नवंबर 1945। ये डेट आप ध्यान रखिएगा, ये ईयर ध्यान रखिए क्योंकि ये इंपॉर्टेंट पार्ट बन सकता है। ओके, तो चलिए हेडक्वार्टर की बात कर लें तो पेरिस और फ्रांस आपके पास इसके हेडक्वार्टर हैं, तो आप ध्यान से इन चीज को रीड कर लीजिएगा। ओके, चलिए बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट अब हम स्टार्ट करते हैं कौन कौन सी साइट्स हैं। तो पहले हम कल्चरल बेसिस पे, अच्छा छोटा सा एक क्राइटेरिया आप जान लें कि भाई यूनेस्को आपके पास किसी भी साइट को, राइट, उसका हेरिटेज का दर्जा तभी देता है जिसमें आपके पास बेसिक्स भी जैसे देखा जाए तो 10 क्राइटेरिया हैं, जिसमें आपके पास 6 कल्चरल हैं और आपके पास 4 नेचुरल हैं। तो उसके अलग अलग फेजेस हैं, आप चाहते हैं उसकी डिटेल यदि जानना चाहते हैं तो आप उसकी वेबसाइट विजिट करें यूनेस्को की, वो आपको बताएंगे बहुत अच्छे से, राइट। वैसे आप एक छोटा सा क्वेश्चन जान लें कि क्राइटेरिया में कितने पॉइंट्स हैं, तो आप ध्यान रखें 10 हैं, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। तो आपके पास आ चुका है ये लिस्ट, तो लिस्ट आपके सामने लग चुकी है, मेरे साथ साथ आप रीड करते रहिए और एंजॉय करते रहिए। तो लेस तो देखिएगा, सबसे पहले आपके पास साइट है जो है ताजमहल, सभी बहुत अच्छे से जानते हैं, जो कि कहाँ पर स्थित है, आगरा में। उसके बाद बात करें खजुराहो जो कि है मध्य प्रदेश में, एमपी। आप हम्पी, हम्पी है कर्नाटका में। आपसे मैं एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूं, जो हम्पी आपके पास है वो हम्पी हमारे भारतीय राष्ट्रीय, राइट, या मैं बोलूं आपके जो नोट है, करेंसी है, वो कौन सी करेंसी में आपके पास हम्पी नाम की इमेज प्रिंट है? 10 रुपए में, 50 रुपए में, 100 रुपए में या 200 रुपए में, इसको मुझे टाइप करके जरूर बताइएगा। ओके, तो अजंता कैब है जो कि महाराष्ट्र में है। उसके बाद करें एलोरा कैब जो कि ऑलरेडी महाराष्ट्र में है। उसके बाद बोध गया जो कि क्या है, बिहार है। उसके बाद सन टेम्पल कोणार्क, राइट, कोणार्क का सन टेम्पल भी आपको पता होगा किसी करेंसी पे प्रिंट है। यदि आप इसका भी नाम जानते हैं या इसके बारे में बता कर जानते हैं तो आप मुझे लिख के जरूर बताइए कमेंट में। उसके बाद हम बात करें रेड फोर्ट, जिसे हम लाल किला बोल सकते हैं, जो कि है दिल्ली में, आपको सभी को मालूम है। सांची, राइट, सांची आपके पास है मध्य प्रदेश में, जो कि आपके पास क्या है, अशोक ने बनवाया था, आपको पता होना चाहिए। ओके, चलिए और पढ़ते हैं और क्या हमारे पास साइट्स हैं तो इसके बारे में और जान लेते हैं। एक लिस्ट और सामने लग चुकी है। चोला टेम्पल जो कि है तमिलनाडु में। उसके बाद हम बोलो group of monument of Mahabalipuram, तो आपके पास ये भी तमिलनाडु में बन जाएगा। ओके, उसके बाद हुमायूं टूम, हुमायूं का मकबरा बोल सकते हैं आप। देखो जो नाम मैंने लिखे हैं वो सारे इंग्लिश में लिखने का सिर्फ एक ही कारण है, क्योंकि हिंदी में थोड़ी सी बातें लिखने में अलग होती हैं, तो आप इस चीज को आसान से वर्ड्स हैं, आप ध्यान रखें, इनको पढ़ना कोई बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, तो आप ध्यान से उस चीज को रीड कर लीजिएगा। ओके, और ज़्यादा कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट में मुझे बता दीजिएगा, आगे वाली वीडियो में आपको और अच्छे से समझा दिया जाएगा यदि कोई दिक्कत आ रही है उस पर्टिकुलर चीज़ को लेकर।
बढ़ते हैं आगे। उसके बाद हमें जनता जंतर मंतर बहुत अच्छे से जानते होंगे, जयपुर आपके पास है, ध्यान रखें जंतर मंतर आप दिल्ली ना सोच लें, राइट, जयपुर है। उसके बाद आगरा फोर्ट है जो कि उत्तर प्रदेश में आप सभी जानते हैं, यस, ताजमहल आगरा में है और आगरा फोर्ट उत्तर प्रदेश, वो भी आगरा का ही पार्ट है, राइट, ध्यान रखिएगा। फतेहपुर सीकरी ये भी उत्तर प्रदेश का पार्ट है। उसके बाद रानी का वन, रानी का वेव ये है आपके पास पाटन गुजरात आपके पास है, group of monument of Pattadakal, तो ये कर्नाटका में है, राइट। वैसे तो आप ये थोड़े से और नाम आप समझ सकते हैं, ये साउथ इंडियन नाम आपके सामने है तो आप इनको समझ सकते हैं, थोड़ा सा अंदाजे भी बैठाना चाहें तो आप बैठा सकते हैं, ओके। उसके बाद हम बात करें एलिफेंटा कैप्स आपके पास कर, बात करें तो ये भी आपके पास कहाँ पर है, महाराष्ट्र में, ओके। चलिए बढ़ते हैं आगे और कुछ जान लेते हैं, कुछ और साइट्स आपके पास पढ़ना है। नालंदा महावीरा, तो आपके पास नालंदा यूनिवर्सिटी हम इसको बोलते हैं जो कि बिहार में है, ओके। फिर छत्रपति शिवाजी टर्मिनल, महाराष्ट्र टर्मिनल आप बोल सकते हो, जिसे फॉर्मली विक्टोरिया टर्मिनस भी बोल सकते हैं आप, जो कि हमारे पास कहाँ पड़ती है, महाराष्ट्र मुंबई। उसके बाद monument of railway, right, mountain railway of India, तो आपके पास जो माउंटेन हिली एरिया में जो रेलवेज आपके पास रन होने लग रही है उसको भी हमारे वर्ल्ड हेरिटेज ने दर्जा दिया है, यूनेस्को ने दर्जा दिया है। कुतुब मीनार की बात करें तो ये आपके पास नई दिल्ली में है। फिर चमनेर पावगढ़ आर्कियोलॉजिकल पार्क ये आपके पास गुजरात में है। हिल फोर्ट की बात करें तो ये आपके पास राजस्थान में है, ओके। आगे बढ़िए, चर्च या कॉन्वेंट बोल सकते हैं। चर्चेस आपने देखा होगा जनरली आपके गोवा में लाई करते हैं, तो आपके पास इसका राइट आंसर गोवा हो जाएगा। उसके बाद रॉक शेल्टर्स ऑफ भीमबेटका, ये भीमबेटका मध्य प्रदेश में है, आप ध्यान रखें इसको, मध्य प्रदेश है इसका राइट आंसर। और Victorian and art deco ensemble, right, तो ये आपके पास मुंबई में है। तो ये बेसिक बेसिक सी चीज़ें हैं जिनको आपको ध्यान रखना है और आप बढ़िया से इन चीज़ों को रिकॉल करिए, बार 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 वीडियो को रिमाइंड करिए और उन चीज़ को बार बार सुनने का प्रयास करिए, क्योंकि जितना आप सुनेंगे उतने जल्दी से वो चीज़ें आपके माइंड में सेट हो रही होंगी, ओके। बढ़ते हैं और थोड़ा सा और आगे, और कुछ साइट्स हैं हमारे पास, तो वो साइट्स की आगे लिस्ट और देख लेते हैं। तो पिंक सिटी जिसे हम जयपुर में देखते हैं, तो पिंक सिटी आपके पास जयपुर है। उसके बाद बोले हिस्टोरिक सिटी जिसे हम बोलते हैं अहमदाबाद में है ये। उसके बाद लास्ट है कैपिटल कॉम्प्लेक्स, तो कैपिटल कॉम्प्लेक्स आपके पास जो है वो चंडीगढ़ में है। तो ये है पूरी लिस्ट 30 आपके पास यूनेस्को स्टेट्स हैं जो कि हमारी कल्चरल बेस्ड हैं, राइट। अब आके हम देखने वाले हैं नेचुरल बेस्ड, राइट, प्राकृतिक देखना चाहते हैं अब, तो प्राकृतिक आपके पास क्या चीजें हो सकती हैं, ओके। तो नेचुरल, अब अब नेचुरल की बात करने लग रहे हैं हम, नेचुरल बेस्ड देखने वाले हैं, ध्यान रखिएगा, ओके। चलिए बढ़ते हैं, सामने लिस्ट लग चुकी है, इस लिस्ट को आप थोड़ा सा और मेरे साथ साथ रीड करें तो मजा आएगा आपको भी और एंजॉय भी कर रहे होंगे आप, होप सो। और आप सेशन को यदि एंजॉय कर रहे हैं तो लाइक करना नहीं भूलना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला है काजीरंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये आसाम में है। ये आने वाली अब स्लाइड्स आपके पास आसाम के ऊपर मैं बनाने वाला हूँ, बन चुकी है, बस कुछ ही दिनों में आपके सामने फिर से रिप्रेजेंट हो जाएगी।
उसके बाद सुंदरबन नेशनल पार्क जो कि आपके पास वेस्ट बंगाल में है, राइट। उसके बाद ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क जो कि हिमाचल प्रदेश में है। उसके बाद मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो भी आपके पास है असम में है। तो असम में दो चीजें आ गई, एक यहाँ पे असम पड़ा, यहाँ पे पड़ा, तो आप ध्यान रखें काजीरंगा और मानस। उसके बाद केवलादेव नेशनल पार्क ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये आपके पास है राजस्थान में, आप ध्यान रखें। उसके बाद नंदा देवी या मैं वैली ऑफ फ्लावर, ये मैं आपसे ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ जब उत्तराखंड मैंने पढ़ाया था, तो ये यूके में है आपके पास उत्तराखंड। वेस्टर्न घाट आपको पता होगा जो इंडियन मैप है आपके पास, राइट, इंडियन मैप है, तो आपके पास जो वेस्टर्न घाट आपके पास होते हैं, राइट, जो इस तरफ के एरिया है ये आपके पास ये वेस्टर्न घाट कहलाते हैं। ये आपके पास इस तरफ का जो एरिया है आपके पास वो वेस्टर्न घाट की कैटेगरी में आता है, तो ये पूरा रीजन, राइट। उसके बाद आ, कंचनजंगा नेशनल पार्क आपके पास है जो कि आपके पास सिक्किम में है। तो टोटल आठ ये हो गए। तो हमारे पास टोटल world heritage site है वो कितनी होगी टोटल 38 आपके पास world heritage site हो गई, जिसमें आप ध्यान रखें एक जो प्लस वन आप ध्यान रखें 39 भी आप बोल सकते हैं। प्लस वन का मतलब ये है वन एक साइट ऐसी है जो आपके पास मिक्स्ड है, जो कि नेचुरल और कल्चरल दोनों को बिलोंग करती है, जो कि आपके पास क्या Kaziranga national sorry Kanchenjunga national park जो कि आपके पास किसमें सिक्किम है, राइट। आप इस फोटो को देख सकते हैं, ये है भाई कंचनजंगा नेशनल पार्क का जो नींव आपके सामने दिख रही होगी, वो पत्थर दिख रहा होगा, ये उसी पार्क का है, राइट। तो ये आपके पास मिक्स्ड है, ध्यान रखिएगा, cultural as well as natural. तो आपके पास दो डिफरेंट कैटेगरी है, पहली बात तो ये ध्यान रख लीजिएगा। तो इन दोनों कैटेगरी के हिसाब से आपकी ये दोनों चीजें बन सकती हैं। बढ़े आगे, चलिए और आगे देखते हैं और क्या इसमें अच्छा और नया छुपा हुआ है। ओके, देखिए अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में बात कर ले हमारे, और कुछ क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट क्या बन सकते हैं। पहले तो हमारी लिस्ट से कोई ना कोई आपसे पर्टिकुलर हेरिटेज साइट लिख देगा, बोल देगा बताइए कहाँ किस लोकेशन पे है, और दूसरी बात आपसे जो बोल देगा वो आपके पास कुछ क्वेश्चंस मैं आपके सामने रख देता हूँ। जैसे फर्स्ट world heritage site किसको आ, किसको दिया गया है, तो आप ध्यान रखें लाल किला जिसे हम रेड फोर्ट बोलते हैं, इसको 1983 में सबसे पहले आपके पास दिया गया था। किसने दिया? यूनेस्को ने दिया। उसके बाद बात करें वर्ल्ड हेरिटेज डे, तो वर्ल्ड हेरिटेज डे हर साल हम मनाते हैं 18 अप्रैल को। ये वर्ल्ड ये ध्यान रखिएगा क्योंकि अप्रैल अभी जस्ट निकला है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट आपके पास सेलिब्रेट की गई थी, तो आप ध्यान रखिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन बन सकता है अपकमिंग एग्जामिनेशन में, जो भी आपके हो सकता है सितंबर में एग्जाम हो, हो सकता है आपके पास अक्टूबर में एग्जाम हो, तो इन एग्जाम्स में आपका इंपॉर्टेंट पार्ट बन सकता है। ओके, ध्यान रखिएगा। उसके बाद रिसेंट world heritage site, अब कुछ रिसेंट हम world heritage site जान लेते हैं जो अभी पिछले सालों में आपके पास असाइन हुई हैं, तो आप ध्यान रखें 2019 जो आपकी लास्ट अभी निकला है, राइट। उसके बाद 2020 में तो हम कोविड 19 से ही लड़ रहे हैं, राइट। तो 19 की हम बात कर लेते हैं, तो द पिंक सिटी आपके पास है जो कि आपका नाम है जयपुर में है। उसके बाद हम बात करें द विक्टोरियन या आर्ट डेको असेंबल असेंबली सॉरी, तो आपके पास ये 2018 में आपके पास इसको दर्जा दिया गया था। उसके बाद हिस्टोरिक सिटी जिसे हम अहमदाबाद में देखे थे वो है हमारे पास 2017।
तो होप सो आपको ये सेशन में कई सारी इंफॉर्मेशन आपको मिली होगी, लेकिन ये सेशन एक बार ना देखें, आप इस वीडियो को बार बार रिपीट करें और जितना ज़्यादा आप इस वीडियो को देख सकते हैं आप उतने बार देखिए और इसको कोशिश करिए कि हेडफोन लगाकर आप देखेंगे तो ज़्यादा मज़ा आने लग रहा होगा, क्योंकि जितनी ज़्यादा मेरी गूंज आपके कानों में आ रही होगी उतने ज़्यादा वो वर्ड्स आपके दिमाग में बैठ रहे होंगे। ओके, तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए। यदि आ, अभी भी आपने अभी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से आप इस चैनल को जाएं और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर टिक करें, क्योंकि न्यू वीडियोस आपके सामने आते रहेंगे और आपके सामने ये छूटना नहीं चाहिए, इसलिए आपको बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना है। Okay, thank you so much, have a good day. आप एंजॉय करिए और all the best for coming examination. Okay, thank you so much.